हेलो फ्रेंज वेल्कम टो और चनल सू सेंसरी क्रियेशन आज की इस वीडियो में हम यह वाला डिजाइन बनाएंगे यह बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ही सुंदर है आप इसे साल स्टोल बाफलर स्वेटर किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं हमारा यह डिजाइन है ज prata यहां जो जाली पड़ता है चयां से काा बारर बन जाता है और यहां में बारो खंदों को को जह फंदिना घटाना पड़ता है कर भी आसान है फंदों का एक करके हम बून लेते हैं उल्टा फंदा जैसे डालते हैं उसी तरह बनाएंगे इसे पहले छे फंदों को हम इसे ही बून लेते हैं देखे एक फंदा हमने स्लिप कर लिया और ये जो तीन फंदा है हमने दो ngalon को एक एक करके बनाया है मतलब 6 फंदों का यहां हमारा तीन फंदा बन गया है अभी नेक्ट जो 6 फंदा है यहां में धागा भागे ले आएंगे इस तरह से और सीधा बनेंगे छे फंदा हमें इसी तरह से बनना है तो यहां क्या होता है जाली पड़ेगा और एक फंदा एक्स्ट्रा बन जाएगा मतलब यहां एक का दो फंदा बन जाता है धागा सामने फिर सीधा भागा सामने फिर सीधा इस तरह से आमें छे फंदा बनना है है कि वन टू थ्री फोर फाइट शीक्स अभी यहां जो छे फंदा हमारा बढ़ गया है इसे हमें घटाना है कि यहां में छे फंदा घटाना है तो यहां को क्या करना है कि दो फंदों का एक करेंगे कि शरी हमेंने सीधा बुन लिया है लेकिन उल्टा बुनना है हमको कि एक कि दो कि यहां देखिए हम हमें हम दो फंदों का एक करके बुन रहे हैं कि यह चार कि यह पांच और फिर छे और के यहां हमरा छे फंदा बढ़ गया था लेकिन यहां हमने शे फंदा घटा लिया है कम कर लिया पइंगा है यहां फिर से धागा शामने ले आएंगे और इस तरह से सीधा बुनेंगे नेक्ट जो 6 फंदे हैं हम इस तरह से धागा सामने ले आएंगे और बुनेगे तो यहां हमारा जाली का डिजाइन पढ़ जाएगा जाली पढ़ेगा और एक एक फंदा बढ़ता जाएगा मतलब 6 फंदा च्छे का 12 फंदा हमारा बन जाएगा नेक्ट जो 6 फंदे हमें पहले जैसे 6 फंदे के हमने 2 का एक करके बनाया था अभी जो नेक्ट 6 फंदे इसे हम 2 का एक करके बना लेंगे लास्ट फंदा जो है हम इससे सीधा बुण लेते हैं बास यही डिजाइन है बहुत ही सिंपल है बेक साइड में हमें सारे के सारे उल्टा बुणना है देखिए बेक साइड में रांग साइड में इसी तरह से दिखता है तो हमें यहां सारा फंदा उल्टा ही बुणना है सि यह हम सारा फंदा फुल्टा बुन लेते हैं यह हम सारा फंदा फुल्टा बुन लेते हैं यह डिजाइन डवल कलर में बहुत सुन्दर लगता है आप सिंगल कलर में भी बन सकते हैं मल्टि कलर तीन या चार कलर भी आप यूच्छा लगेगा और साल के लिए तो साल या स्टूल के लिए तो यह पेस्ट डिजाइन है तो रंग साइड में हमें सारा फंदा उल्टा ही बुनना है जूच्छा लगेगाद पार तो साल के लिए तो साल के लिए और सिंग है बड़ेगा उल्टा है कि अनूपल के लिए पार के लिए साल के लिए रानी है कि देख साइड में हमने सारा उल्टा फंदा बुन लिया अब हमें फ्रंट साइड में आगे हैं यहां फिर समय उसे डिजाइन को रिपीट करना है एक बार आप अच्छे से देख लिजिए बनाना बहुत आसान है फर्स्ट जो फंदा हमने से स्लीप करके यहां मतलब इस नेडिल में ले गए हैं अभी पहले यह एक फंदा छोड़के पहले जो फंदा है यहां हमें दो को एक करके बुनना है पहले जो छे फंदा है इसे हम दो को एक करके बनेगे तो छे फंदा है कि हमारा यहां बन गया तीन फंदा देखिए यहां फिर से हमें यह जो नेट वाला डिजाइन हमें डालना है धागा इसे सामने रहेगा और एक तरह से सीधा बुन लेंगे धागा आगे फिर सीधा फिर धागा आगे फिर सीधा इसी तरह हमें छे फंद बुनना है एक दो तिन चर पांच और एक बुनना है यह हमारा छे फंदों का बार फंद बन गया है और यह डिजाइन यहां आ रहा है यह वाला जो नेट वाला डिजाइन है यहां यह आ रहा है तो यहां में फिर से क्या करना है नेक्ट जो 12 फंदे है इसको में 6 फंदे बनाना है यहाँ जो बढ़ गया यहाँ में उसे भटाना है तिन यहाँ तो तिन होया फेर देखे दो फंदों को एक साथ बुन रहे हूं चार पांच छे आमने पारों का 6 फंदे कर लिया और फिर से आमें धागा आगे लेकर 6 फंदा इस तरह से बुनना है जाली जाली वाला डिजाइन है कि ऐसे और इसमें एक फंदा बढ़ जाता है और मारा जाली भी पढ़ जाता है तिन चार पांच और ये रहा उच्छाटा फंदा अब यहां फिर से आमें जे बाकी 6 फंदे है इसको दो का एक करके बुनना है देखिए है हमारा डिजाइन बेक साइड में हम फिर से सारा का सारा इस तरह से उल्टा बुनना है तो इससी तरह बुनेंगे तो हमारा डिजाइन इस तरह से आएगा देखिए कितना अच्छा लग रहा है यह दिजाइन इससे आप बड़ार स्वेटर के बड़ार के तरह सी भी आप यूच कर सकते हैं तो यह दिजाइन अगर आपको अच्छा लगा तो प्लेश हमारा चैनल से सब्सक्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फर वाचिंग दर वीडियो